हाय एवरीवन दोस्तों BPCL Bharat petroleum corporation of India limited की तरफ से Diploma वाले एंड GRADUATE वाले कैंडिडेट के लिए काफ़ी शानदार रिक्वायरमेंट निकल कर आ रही है अप्रेंटिसशिप के लिए। थोड़ा सा आपको वीडियो में बने रहिए। चलिए मैं आपको एडवर्टाइजमेंट की तरफ लेकर चलना चाहूँगा कि उसमें क्या क्या मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें मेंशन किया गया है। फाइनली दोस्तों एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड कर लिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Bharat petroleum corporation limited Mahul Mumbai refinery, ये महाराष्ट्र में जो लोकेटेड है। यहाँ पे अगर नीचे जैसे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे दो प्रकार की नंबर ऑफ वैकेंसी है, पहला GRADUATE apprentice और दूसरा टेक्नीशियन apprentice. तो कैटेगरी अगर GRADUATE apprentice में देखा जाए तो टोटल और टोटल डिग्री यहाँ पे मैंडेटरी है क्वालिफिकेशन में। जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं chemical, civil, electrical, info technology, computer science, instrumentation, mechanical और यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी देख सकते हैं। यहाँ पे जो भी है ठीक ठाक है नंबर ऑफ वैकेंसी। और यहाँ पे स्टाइपेंड की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है स्टाइपेंड। तो स्टाइपेंड की बात की जाए तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड यानी पच्चीस हज़ार रुपया आप लोगों को पर मंथ स्टाइपेंड मिलने वाला है। जो अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छी खासी BPCL सबसे ज़्यादा जो है कि स्टाइपेंड देता है अगर as compare to other company. तो यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीस हज़ार Diploma सॉरी डिग्री वाले कैंडिडेट के लिए जो GRADUATE apprentice वाले होंगे उनको पच्चीस हज़ार। और जैसे नीचे आएंगे यहाँ पे आप लोकेशन देख सकते हैं, आप आफ्टर ज्वाइनिंग आपका यहाँ पे ट्रेनिंग चलने वाला है। जैसे नीचे आएंगे तो total number of vacancy forty two रहने वाली है डिग्री वाले कैंडिडेट के लिए। और जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में कुछ बात करेंगे। अभी टेक्नीशियन Diploma वाले कैंडिडेट के लिए भी नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑनलाइन स्टार्ट हुआ है नौ नौ दो हज़ार बाईस से। जो भी candidate already N A T S nets पे ऑलरेडी रजिस्टर होंगे उनके लिए अभी लास्ट डेट है पाँच दस दो हज़ार बाईस, यानी इस फॉर्म को पाँच दस दो हज़ार बाईस तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सबसे पहले आपको N A T S national apprentice training system की इस पर आपको अप्लाई कर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। वहाँ पे जैसे आपका रजिस्ट्रेशन अप्रूव्ड हो जाएगा तो अप्रूव करने के बाद एस्टेब्लिश में जाकर यहाँ पे ये कोड डालकर आपको अप्लाई कर देना है। सिंपली बहुत सी ईजी है। अगर ज़्यादा आपको कंफर्ट ज़्यादा आपको हार्ड लगेगा तो आप थोड़ा सा भी कमेंट कीजिएगा, मैं आपको अप्लाई करके दिखा दूंगा सेपरेटली वीडियो में। तो पाँच दस दो हज़ार बाईस तक इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जिससे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी टेक्नीशियन में देखा जाए तो Diploma वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं। Chemical, civil, electrical, instrumentation, mechanical वाले कैंडिडेट के लिए ये टोटल नंबर ऑफ apprentice का रिक्वायरमेंट रहने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी और स्टाइपेंड की बात किया जाए तो अट्ठारह हज़ार रुपया पर मंथ आप लोग को मिलने वाला है। तो अगर ये देखा जाए तो I O C L, SAIL, D R D O वगैरह सभी कंपनियों से ज़्यादा स्टाइपेंड यहाँ पर Diploma वाले कैंडिडेट के लिए दिया जाता है। आफ्टर ज्वाइनिंग आप लोग को यहाँ पे ट्रेनिंग अप्रेंटिसशिप चलने वाला है इस लोकेशन पे। जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो भी कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप के यहाँ पे देख सकते हैं first class in engineering full course होना चाहिए, जो मिनिमम साठ परसेंट होना चाहिए। कैटेगरी टेक्नीशियन वाले कैंडिडेट, जो भी डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं, तो यदि जो भी कैंडिडेट ऊपर जो डिसिप्लिन मेंशन किया गया था उसके अकॉर्डिंग और क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप सिंपली फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जिससे नीचे आएंगे तो एज अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष रहना चाहिए और इस कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको रिलैक्सेशन इसमें मिल जाएगा। तो ये बहुत ही शानदार नंबर ऑफ वैकेंसी है और नंबर ऑफ देखा जाए तो रिक्वायरमेंट है। ये ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही अच्छी है। जो भी कैंडिडेट इस कंपनी से अप्लाई करते हैं तो उनको काफ़ी अपॉर्चुनिटी मिलती है for further in the future. यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई करने के यहाँ पे स्टेप दो दिया गया है। पहले सबसे पहले बोट बी ओ ए टी या एन ए टी एस पे आपको अपना सभी डॉक्यूमेंट्स रिज्यूमे वगैरह अपलोड करके रजिस्टर कर ली कर लेना है। उसके बाद स्टेप टू में जाना है एम एच आर डी पे। एम एच आर डी पे जाकर एस्टेब्लिश में एनरोल करना है। जो भी कोड आपको हम बताएं वहाँ से डायरेक्टली आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कोड मेंशन किया गया है। तो यदि कोई प्रॉब्लम होता है ऑनलाइन अप्लाई करने में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं तुरंत आपको इन्फॉर्म कर दूंगा।